अभी हमें होटेल दा ललित में और यहां हम लंच करने आए हैं डैली के सबसे ऊपर लोकेटिड रेस्ट्रेंड में जी हाँ 28th फ्लोर पर लोकेटिड ओको में और गाइस क्योंकि यह 28th फ्लोर पर लोकेटिड है तो यहां से आप डैली का वो नजार आने सकते हैं जो कि मुझे नहीं लगता आपको डैली में किसी और जगा से मिलने वाला है और गाइस केवल बाहर का वी अच्छा नहीं है आप इंटीर भी देख सकते हैं कितना प्यारा ह है बहुत ही स्पेशियस यहां पर सीटिंग है बाहर से में दिखा दिया अंदर से दिखा दिया अब जड़ा यहां पर खाना दिखाएंगे आपको सबसे पहले अपनी ड्रिंक्स आगी है मतलब यह मॉक्तेल है इसके अंदर आपको मिर्च भी नजर आ रही होंगी टेस्ट अब जाये टेस्ट कैसा है अलका हलका सपाइसी है और लेमंग्रस टाला हुआ है तो उसकी स्मेल भी है और और यह तेस बहुत अच्छा है इस अब बाता है इसके लिए आपको पहन ही करना पड़ेगा यह आपको अपरी में पापड़ी लेकिन पंकिन का बना हुआ है और ब थाई पोमेलो सेलेट इसी के लिए मोगो आ रहा होता हूँ बार बार और और नेक्स अपना है थाई स्प्रिंग रोल मुझे नहीं आदो को मुझे ने पहले कभी खाया है तो दिस इस वी माई फस्टाइब करूं डेलिक अंदर जितने भी रेश्टों मैंने सेलेट राई कि यह जो थाई स्प्रिंग डोल है वह ने जैसे के बताया पहले कभी लिक में ट्राइ किया नहीं है यह पस्टाइम है अग्या तो नेक्स अपने आगे सब देख सते हैं ब्रोकली है बीडिकॉन है और खॉली फ़लार है इसको क्रिस्पी किया हुआ है वह फल्की स्वीटने से के अंदर थोड़ा सा विली भी है बट वैरी परी डिलिशस यह निशा को बहुत पसंदाने वाला जैसा टेस्ट निशा को अच्छा लगता है ना इसका टेस्ट एसा है तो यह निशा को ट्राइं कराते है निशा निशा ने बिल्कुल छोट इसी ब्रोकली का फिस लिया है अबना टेस्ट अजिली प्रेटर में अबना हलका सा मेठा हलका सा स्टाइसी नेश्ट काई अपने शूशी आगई अब जाला इस तो ट्राइ किया जाए और यह जो सूशी इसके अंदर आप देख सकते हैं मैंगो इसके अंदर आपको नजर आएगा एगा इवन दो आई ड आप बहुत मेठा इसके अंदर और कुछ की बीर सके अंदर और कुछ की बीए इसके अंदर की मिल्च करीम की टेस्ट भीज्ट भी आगा रहा है ता मैंगो ख्रीम वर्ण वेर्यू नाइस तार्ट अर्ड वह वगयां तो अब मारा सूप आया है विश्वन इस्ट इस इस त सबसे पहले और जैस्मिन राइस के इसाथ अपनी है यहां के जो था करी होती है वह स्पेशलिट्य है है यहां पर मदब डेली आपने जर्ण पर थाइकरी कही है ना सबसे टेस्टी थाइकरी जो थी जो मैने औको में घाए थी और इसके साथ में है पैट थाइड नूडल्स ये भी अपने वैज है और अपनी में कोज की लास्ट इश है स्टर फ्राई वेजटेबल्स अब जड़ा टेस्ट के जा है वन बाई वन सब को पहले फैट थाई नूडल्स का जा है नूडल्स जो है बहुत अच्छे से कुक किये हुए है और टेस्ट जो है जोसमें फ्रेवर्स है बहुत सटाने बहुत हलका सा मिठा पने हलका सा इमली का यहां से अच्छी थाइकरी आपको डैली मेर कहीं नहीं मिलने वाली है इतनी टेस्टी कि यह आपको पहली बार थाइकरी खानी है तो आप लजीतों को आई यहां पर ट्राइए किजिए आपको इस थाइकरी से प्यार हो जाएगा और गैस साथ में अपनी स्टॉफ राइट व तो ओरो जिनके मेन कोष की थीम है वह यह कि जो फ्लेवर से वह नहीं वह सब्सक्राइब बहुत हलके फ्लेवर से बट टेस्ट वह वह ब्हुत अच्छा रहा है में को शका है में कोष के बाद आगे डिज़गी सिस्कार में अपिर अच्छा रहे हैं दिस वह को अब पिर पहर टेस्टी था जो यहां से वियुव है वो आप देखी सकते हैं कितना प्यारा है मेरे एतना प्यारा प्यारा पैनरॉमिक यू डेलिक आपको और किसी रेस्टेरण में नहीं मिलने वाला है और यहां पर प्राइस रहता है अगर दो लोग आ रहे हैं 5,000 अगर आप हार ड्रिंक्स नहीं लेते हैं, आप ड्रिंक्स लेंगे, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कमे भी आप खा सकते हैं, यहाँ पे पांचे जार रुबे खर्च करके आपको बुरा नहीं लगेगा, टोटली वर्धिर जगा है, व्यू अच्छा है, खाना बुकों में, यहाँ का एक्स्पिनस आपका भी अच्छा ही रहेगा, और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो अपने दोस्तों साथ शेयर कीजिएगा, और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फोलो कीजिए, क्योंकि मैं आपको दि you are, I'll find you and I will make you hungry!